नमो अरहंताणं, नमो आयर्याणं। आज हम बात करेंगे कि इंसान अपनी सहन करने की ताकत को कहाँ तक बढ़ा सकता है। उत्तराध्ययन सूत्र के दूसरे अध्याय की छब्बीसवीं गाथा में कहा गया है, हौ न संजले भिक्खु मणं पीन पओसए तितिक्खं परमं नच्चा भिक्खुधम्मं विचिंतए। इस गाथा में एक मुनि को प्रशिक्षण दिया गया है कि मुनि कहाँ तक सहन करे। कहा गया कि पीटे जाने पर भी मुनि क्रोध न करे। कोई व्यक्ति यदि एक मुनि को पीटता है तो उस पर क्रोध न करे, मन को भी दूषित न करे, क्षमा को परम साधन जानकर मुनि धर्म का चिंतन करता रहे। मैं मुनि हूँ, मैं मुनि हूँ, मैं साधु हूँ, ये चिंतन करता हुआ सहन कर ले और अपने मन में द्वेष भाव न लाए, क्योंकि मन कोई देखता नहीं है। मन में हम कैसे भी भाव पैदा कर सकते हैं, मन कोई देखता नहीं है। इसलिए कहा गया कि मन को भी दूषित न करे, पीटने वाले के प्रति मन में द्वेष न लाए, उसको क्षमा कर दे। कितनी बड़ी बात कही गई है मुनि के लिए। मन में आ सकता है कि मुनि ऐसा कर सकता है तो क्या एक साधारण इंसान भी ऐसा नहीं कर सकता? शरीर में और मन में यदि सहन करने की ताकत है तो एक साधारण इंसान भी ऐसा कर सकता है। यदि शरीर में और मन में सहने की ताकत नहीं है तो संकल्प पूर्वक उसका विकास किया जा सकता है। कहाँ तक विकास किया जा सकता है? यहाँ तक जो इस गाथा में बताया गया है, वहां तक एक इंसान अपने सहने की ताकत का विकास कर सकता है। सहन शरीर से नहीं होता, सहन होता है संकल्प से। जो व्यक्ति संकल्प में दृढ़ है, जिसका संकल्प मजबूत है, वह व्यक्ति सहन कर सकता है। और जिस व्यक्ति का संकल्प जिस समय टूटता है या कमजोर बनता है, इंसान सहन नहीं कर पाता। मैं आपको एक घटना बताऊं, जैन इतिहास की घटना है। श्रावस्ती नगरी के राजा थे जितशत्रु, उनका बेटा था राजकुमार स्कंदक। एक बार श्रावस्ती में मुनि सुब्रत पधारे। लाखों लोग उनका प्रवचन सुनने के लिए गए, स्कंदक भी गया।
उसको उनका प्रवचन इतना अच्छा लगा, उसने मन में सोचा कि मैं क्या करूँ, मैं इन मुनि को क्या भेंट दूँ। उसने मुनि को निवेदन किया, मुनिवर, मैं आपकी त्याग प्रधान जीवन शैली से प्रभावित हुआ हूँ, आप मुझे भी कुछ त्याग दें। मैं साधु तो अभी नहीं बन सकता, लेकिन आप मुझे श्रावक व्रत दे दीजिए। श्रावक व्रत के जो बारह नियम हैं उनका मुझे पचकान दे दीजिए, मैं उनको स्वीकार करता हूँ। व्रती श्रावक बन गया। एक दिन पालक जो उनकी बहन के ससुराल का राजपुरोहित था, वह श्रावस्ती आया और उसने लोगों के सामने जैन मुनियों की अवहेलना शुरू की, अभद्र बोलना शुरू किया। जो भी मन में आया बोलता गया। अवर्णवाद, इसको अवर्णवाद कहते हैं। स्कंदक ने उसको निरुत्तर कर दिया, उसके सारे प्रश्नों का सुंदर जवाब दिया और उसको चुप कर दिया। इससे पालक के मन में स्कंदक के प्रति ईर्ष्या का भाव पैदा हो गया। अब वो स्कंदक उसकी आँख में कांटे की तरह चुभने लगा। ये ईर्ष्या ऐसी चीज है, अंगारे की तरह अंदर दबी रहती है, अंदर ही अंदर सुलगती है और जैसे ही उसको अनुकूल वातावरण मिलता है वह आग के रूप में सामने आ जाती है। पालक भी ऐसा ही कुछ कर रहा था, बाहर से कुछ नहीं, लेकिन अंदर ही अंदर प्लान बना रहा था कि मुझे इसका बदला लेना है। ये बदले की जो भावना होती है वो इंसान के भीतर में बेचैनी पैदा कर देता है, इंसान को अपने जीवन के लक्ष्य से भटका देती है। पालक भी ऐसा ही करने लगा। स्कंदक अपने व्रतों में मस्त था, अपने नियमों में जागरूक था और एक दिन उसके मन में आया कि ये श्रावक व्रत तो मैं आसानी से पालन कर सकता हूँ, अब मुझे साधु बनना चाहिए, मैं साधु भी बन सकता हूँ, अब मुझे साधु बनना चाहिए। उसने अपनी ये मन की बात अपने दोस्तों से की और देखिए 500 दोस्त उसके साथ हो गए। पार्टी करना अलग बात होती है, साधु बनना एकदम अलग बात हो जाती है, और वो भी जैन साधु, बड़ा मुश्किल काम है। स्कंदक तैयार हुआ, उसके मित्र भी तैयार हो गए और वे एक दिन मुनि सुब्रत के पास पहुँचे, अपनी भावना निवेदन की और मुनि सुब्रत ने उन सबको दीक्षा दे दी। मुनि स्कंदक राजकुमार थे, अब साधु बन गए। साधु बनने के बाद उन्होंने खूब ज्ञानार्जन किया, खूब श्रुत की आराधना की, खूब ज्ञान लिया और जब वो योग्य बन गए तो मुनि सुब्रत ने उनको उन 500 लोगों के, जो 500 शिष्यों को और दीक्षित किया था, उन 500 शिष्यों का उनको अधिपति बना दिया, आचार्य बना दिया, उनको लीडर बना दिया था। एक दिन उन्होंने मुनि सुब्रत से निवेदन किया, गुरुदेव, मैं अपनी बहन के शहर में जाकर के धर्म का प्रचार करना चाहता हूँ।
मुनि ने अपने ज्ञान से देखा कि ये वहां जाएगा, इसके जीवन में बहुत बड़ा संकट आने वाला है। उन्होंने कहा, यदि तुम जाना चाहते हो तो जाओ, लेकिन वहां तुम्हारे साथ बहुत कुछ घटना घटित होने वाली है। उन्होंने कहा कि तुम पर मारणांतिक कष्ट आने वाले हैं। मुनि स्कंदक ने कहा, गुरुदेव आप मुझे ये बताएं कि मैं आराधक बनूंगा या विराधक? गुरु ने कहा कि बाकी जो तेरे शिष्य हैं वो सब आराधक बनेंगे, लेकिन तू विराधक बनेगा। आराधक का मतलब होता है एकदम क्षमा के भाव से जीवन की सभी परिस्थितियों को सहन करना, और यहाँ तक कि यदि मृत्यु भी आ जाए तो अनासक्त भाव से उस मृत्यु को भी स्वीकार कर लेना। इसको कहते हैं आराधक, यानी अपना साधुपन जो लिया उसी साधुपन में एकदम प्रतिष्ठित रहना। और विराधक कहते हैं विपरीत, कि कोई भी ऐसी परिस्थिति आ जाती है जिसमें मन विचलित हो जाता है और साधु अकरणीय कर लेता है, यानी ऐसे संकल्प कर लेता है जो साधु को नहीं करना चाहिए। उसने निवेदन किया, गुरुदेव कोई बात नहीं है, मेरे 500 शिष्य यदि साधना करते हुए यदि आराधक बनते हैं और मैं अकेला यदि विराधक बनता हूं तो कोई बात नहीं, मुझे जाना चाहिए। गुरु ने उसको जाने दिया, मना नहीं किया। कई बार इंसान एक्सपेरिमेंट करता है लाइफ में और उस एक्सपेरिमेंट से वो सीखना चाहता है, लेकिन जहां जीवन और मृत्यु की बात आती है वहां क्या एक्सपेरिमेंट करना। लेकिन इसने मन में सोचा, इसका अपना विचार था, चले गए ये मुनि अपने 500 शिष्यों के साथ चले गए। उधर उस पालक ने देखा कि अब तो ये मुनि बन गया है, अब मेरा प्रतिकार भी नहीं करेगा, क्योंकि मुनि का संकल्प होता है, जैन मुनि का संकल्प होता है कि यदि कोई पीटे, यदि कोई मारे, यदि कुछ भी करे, मुनि प्रतिकार नहीं कर सकता। इसलिए पालक को एक मौका मिल गया, एक अवसर मिल गया। उसने क्या किया, 500 ही मुनियों को पकड़ करके बंदी बनाया। बंदी बना करके आचार्य के सामने, जो ग्रुप लीडर था मुनि स्कंदक, उस मुनि स्कंदक के सामने एक एक शिष्य को पीलता गया, जिसमें तेल पीलते हैं, घानी में जैसे तिल पीलते हैं, मूंगफली पीलते हैं और तेल अलग निकालते हैं, उसी घानी में एक एक मुनि को डाल करके पीलता गया। सभी मुनि उत्कृष्ट भाव से, उत्कृष्ट भाव से अपने भाव में एकदम अवस्थित रहे, सोचते रहे कि ये शरीर अलग है, ये आत्मा अलग है, शरीर यही रहने वाला है, शरीर का विनाश होता है, आत्मा का विनाश नहीं होता।
मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, ये आत्मा ही आगे जाने वाली है, इस आत्मा को कुछ नहीं होने वाला, इस शरीर में जो कुछ हो रहा है मैं तटस्थ भाव से देखता रहूँ। ये शरीर है, ये खत्म होने वाला है, जीर्ण शीर्ण है, इसको होना ही है, कोई बात नहीं। जो कष्ट मेरे जीवन में आए हैं उनको मैं समता से सहन करूं, मेरे जीवन का उद्धार होगा। एक एक साधु इस भावना में अपने जीवन का बलिदान करते रहे, बलिदान करते रहे। और आचार्य भी जो मुनि थे, मुनि स्कंदक, वो भी अपनी परम शांति, परम क्षमता में, अरे अपने अपने जो शिष्य थे उनके भावों की श्रेणी बढ़ाते रहे, खुद भी समता में और शिष्य भी समता में। एक अनूठा वातावरण था वहां। एक तरफ क्रूरता की पराकाष्ठा और एक तरफ समता की पराकाष्ठा, दोनों में युद्ध हो रहा था। समता की जय हो रही थी, क्रूरता की पराजय हो रही थी। लेकिन अंतिम में दो जन रह गए, एक गुरु और एक उनका छोटा सा शिष्य मुनि। जब उनकी बारी आई तो आचार्य स्कंदक ने कहा, देखो पालक, तुमने जो कुछ किया है तुम्हारा अपना काम है, तुमने हमें बंदी बनाया है, हम निर्दोष हैं, मुझे पता नहीं कि तुम किस जन्म का बैर निकाल रहे हो, लेकिन कोई बात नहीं, तू मेरे इस शिष्य को पी ले, उससे पहले मुझे पी दे। पालक को और मजा आया, क्रूरता में क्रूरता और बढ़ गई। उसने कहा, ठहर, रुक, तेरी इस करुणा का मैं और अच्छा तुम्हें दंड देता हूं। उसने छोटे मुनि को खींचा, घानी में पीला। छोटा मुनि समता में, एकदम परम समता में, लेकिन आचार्य का मोह जाग उठा, मोहनीय कर्म जाग उठा और उस मोहनीय कर्म के कारण उनको ये बात सहन नहीं हुई। अपने छोटे मुनि की बात छोटे मुनि को वो पीलता नहीं देख सके और उन्होंने अपने मन में संकल्प किया कि यदि मेरी तपस्या का कोई फल हो तो मैं इस पालक का, और इस पालक का ही नहीं, मैं इस पूरे जनपद का सत्यानाश करने वाला बनूं। और कहा जाता है इस निदान से वो अग्नि कुमार देव बना और उसने उस पूरे जनपद का सत्यानाश कर दिया। ये साधु का काम नहीं होता है, साधु सहन करे, ये काम एक साधारण इंसान का भी नहीं होता है। हाँ, साधारण इंसान प्रतिकार कर सकता है, जरूरी है प्रतिकार भी करना, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब प्रतिकार की स्थिति में न रहे उस समय इंसान क्या करे, तो यहाँ तक सहन कर सकता है, अपनी भावनाओं को शुद्ध रख सकता है, अपनी भावनाओं को पवित्र रख सकता है और अपना बलिदान दे सकता है। अपनी भावना को मलिन न होने दे। इस घटना से हमें ये शिक्षा मिलती है, हमें ये प्रेरणा मिलती है और हमारे भीतर ऐसे भाव पैदा होते हैं कि कभी भी जीवन में यदि ऐसा क्षण आए जिस क्षण में यदि हम मुनि हैं तो मुनि धर्म को निभाएं, और यदि हम साधारण गृहस्थ हैं, यदि साधारण इंसान हैं, प्रतिकार करें, और यदि प्रतिकार करने की स्थिति में न रहे तो समता में इतने रम जाएं कि हम अपने जीवन का पूरा का पूरा सार निकाल लें, उसको कम से कम हम गंवाएं नहीं, अपने इस जीवन को और आने वाले जीवन को पवित्र बना लें। ये हमें प्रेरणा मिलती है। ओम अरहम।